हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि cbse class 12 के result डिक्लेयर हो चुका है और इस बार 99.37% जो बच्चे पास हुए यानी 100% के आसपास का result है। बट दोस्तों result में बहुत ही ज़्यादा स्कूल के द्वारा और टीचर्स के द्वारा भेदभाव किया गया है। cbse ने जिस क्राइटेरिया का पालन करने के लिए कहा था और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी जिस दिन एग्ज़ाम कैंसिल किए थे उसी दिन उन्होंने कहा था कि जो, जो result तैयार किया जाना चाहिए वो बच्चों के साथ उसमें किसी प्रकार का भेदभाव ना हो। बट दोस्तों result में ऐसा दिख रहा है कि भेदभाव किया गया है बहुत से बच्चों के साथ। कहीं कहीं तो दोस्तों कास्टिज्म का भी खेल किया गया इस result में। मेरे पास बहुत से ऐसे बच्चों के कमेंट आए, क्योंकि दोस्तों बहुत से बच्चे को जो है क्लास टेंथ में, क्लास इलेवेंथ में बहुत ही अच्छे नंबर थे, बट class 12 में उनके कम नंबर दिए गए हैं। ऐसे में दोस्तों बहुत से बच्चों के भी मैसेज आया कि सर हमारा जो टीचर के साथ अच्छी नहीं बनती थी तो उनके भी नंबर कम दे दिए गए हैं और उनसे कम पढ़ने वाले बच्चे के ज़्यादा नंबर दे दिए गए हैं। तो इन ऐसे जो भी बच्चे जिनके कम नंबर हैं दोस्तों वो टेंशन ना लें, आपके पास मौका है री एग्ज़ाम देने का। इसके अलावा भी आप अपने जो नंबर है उसको दोस्तों लीगलाइज तरीके से दोस्तों cbse से रीचेक भी करवा सकते हैं, बट इसका नोटिफिकेशन तो जल्दी जारी किया जाएगा cbse के द्वारा। क्योंकि दोस्तों अगर हम रीचेक करवा सकते हैं तभी जब हमारा एग्ज़ाम होता, बट रीचेक का और कोई शेड्यूल तो होगा ही दोस्तों, जैसे pattern आधार पर होगा, तो ये सारी जानकारी आपको मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि जैसे अगर जो बच्चा compartment आया है, जो री एग्ज़ाम देना चाहता है, तो cbse ने दोस्तों बाकायदा एक नोटिफिकेशन में ये भी कहा है कि अगर जो बच्चा री एग्ज़ाम देना चाहता है तो उन्होंने कहा कि 16 से 15 सितंबर तक, यानी 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक एग्ज़ाम करवाए जाएंगे, आप इसमें अपीयर कर सकते हैं। यानी नंबर 1 देख सकते हैं, students not satisfied with their assessment done based on the policy. देखो सबसे पहले दोस्तों बात यह है कि जो भी विद्यार्थी, अ, इस, अ, क्राइटेरिया से, इस असेसमेंट पॉलिसी से अपने आप को सही नहीं मानता, वो सोचता है कि मैं इससे ज़्यादा नंबर ला सकता था, तो दोस्तों आपको मैं यही सुझाव दूंगा कि आप नम-, आप एग्ज़ाम दीजिए। एग्ज़ाम देना ही आपके लिए सबसे अच्छा होगा यदि आप, आप, यदि आपको अपने ऊपर पूरा पूरा भरोसा है। क्लियर। बट दोस्तों अब 15 दिनों के अंदर पूरे syllabus की तैयारी कैसे की जाए, क्योंकि पिछले 2 महीने से कोई विद्यार्थी पढ़ाई नहीं कर रहा था, बहुत सी ज़्यादा असमंजस में थे बच्चे, पैनिक में थे कि result कैसा आएगा, तो किसी बच्चे के द्वारा पढ़ाई नहीं की गई। तो 15 दिन के अंदर कैसे syllabus को पूरा पढ़ा जा सकता है, ये सबसे बड़ा सवाल है जो बच्चे इसे फेस कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों अगर cbse के एग्ज़ाम 16 अगस्त, अगर, अगर जो बच्चे सेटिस्फाई नहीं है तो वो एग्ज़ाम दें तो, बट इसके लिए थोड़ा सा और लंबा टाइम दिया जाना चाहिए बच्चों को, 16 अगस्त से नहीं या इसे बढ़ा दिया जाना चाहिए, ये हो सकता है। उसके अलावा दोस्तों बहुत से बच्चे क्या हैं, सेकंड है जो है प्राइवेट है, पत्राचार है, सेकंड चांस compartment है, तो वो तो दोस्तों उनके तो एग्ज़ाम प्राइवेट कैंडिडेट्स के पत्राचार वाले के और जो सेकंड चांस वाले हैं compartment, उनका एग्ज़ाम 16 से अगस्त से 15 सितंबर के बीच करवाया जाएगा। बट इसके अलावा students who have registered for 221 examination for improving their performance in only one subject, तो दोस्तों यदि आप अपने किसी भी एक सब्जेक्ट में इम्प्रूवमेंट देना चाहते हैं, भरना चाहते हैं, यदि आपके सभी सब्जेक्ट में अच्छे नंबर हैं बट एक नम, एक सब्जेक्ट में आपके ख़राब है, तो आप जो है एग्ज़ाम दे एग्ज़ाम अपेयर कर सकते हैं, आप अपने सब्जेक्ट में इम्प्रूवमेंट दे सकते हैं, भर सकते हैं और अच्छे नंबर से पास हो सकते हैं। दो सब्जेक्ट वाले भी भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और अगर बेहतर यही होगा तो कि दोस्तों अगर आपके ज़्यादा नंबर कम है तो आप पूरा अपीयर करें, पूरा एग्ज़ाम दोबारा से दें, ताकि आप अपने अपने अकॉर्डिंग अपने मेहनत के बल पर आप जिस जिस नंबर के हकदार हैं उस नंबर को प्राप्त कर सकें। क्योंकि मुझे पता है दोस्तों आप CBSE द्वारा जो क्राइटेरिया दिया गया था स्कूलों को और स्कूलों ने जो आपको नंबर दिए हैं, आप कहीं इससे ज़्यादा डिजर्व करते हैं यदि आपके नंबर कम आए हैं तो। क्योंकि और दोस्तों दोस्तों आपको दूसरी बात, आपको किसी प्रकार को कोई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपने एग्ज़ाम नहीं दिया, ये आपकी गलती नहीं है, ये टीचर्स और स्कूल की गलती है जिन्होंने सही प्रकार से CBSE की गाइडलाइंस और नरेंद्र मोदी की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया है। उन्होंने नंबर देने में भाई भतीजावाद या कह सकते हैं, यहाँ पर कास्टिज्म का भी सवाल उठता है दोस्तों, इसका उपयोग किया गया है स्कूल के द्वारा और टीचर्स के द्वारा, राइट। इसके अलावा दोस्तों फर्स्ट चांस compartment कैंडिडेट्स भी जिन आए हैं वो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं सोलह अगस्त से सोलह सॉरी सोलह अगस्त से पंद्रह सितंबर के बीच। तो ये है। अब दोस्तों सवाल रहा कि सर syllabus कैसा आएगा, pattern कैसा होगा अगर एग्ज़ाम देंगे, तो दोस्तों आपका syllabus, आपका pattern और आपका एग्ज़ाम उसी आधार पर होगा जो आधार आपको इस साल दिया गया था 2021 के CBSE exam से पहले, जब आपका एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ था, यानी 30% जो आपकी कटौती हुई थी उसी कटौती के आधार पर ही आपका पेपर लिया जाएगा। जैसे पेपर हो रहा था आपका जो असेसमेंट चल रहा था इंटरनल, उसी pattern पर भी ही आपके पेपर पूछे जाएंगे, प्रश्न पूछे जाएंगे। तो pattern कैसा होगा, है ना, पेपर कैसा आएगा, syllabus कटेगा या नहीं कटेगा, तो दोस्तों ये इसका आंसर है syllabus कटेगा नहीं, जितना कटा हुआ थर्टी परसेंट है उसी आधार पर आपका प्रश्न पेपर में आएंगे, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको किसी प्रकार कोई पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। बहुत से बच्चे बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस में चले गए, उनका बहुत मैसेज आया कि सर कुछ खाने का मन नहीं कर रहा, बिल्कुल कमरे में बंद हो चुके हैं। तो मैं उन सभी से प्रार्थ मैं उनसे विनती करना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल भी अपने आप को दोष ना ठहराएं, क्योंकि आप दोषी नहीं हैं, दोषी स्कूल्स और टीचर वाले हैं दोस्तों, क्योंकि उन्होंने आपके साथ भेदभाव किया है नंबर देने में, ठीक है। तो इस प्रकार आप बिल्कुल भी अपने आप को बिल्कुल भी पैनिक ना लें और ना ही किसी प्रकार गिल्टी महसूस करें, ठीक है दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों बहुत से बच्चे का जो result नहीं आया है, तो दोस्तों CBSE द्वारा भी एक हज़ार साठ जो स्कूल्स हैं, न्यू स्कूल्स हैं, या उनका भी अंडर प्रोसेस है, और बहुत से बच्चे स्कूल जो उनका result भी नहीं आया है। तो ऐसे साठ हज़ार बच्चे हैं दोस्तों जिनका result नहीं आया है, और एक हज़ार स्कूल, एक हज़ार साठ स्कूल जिनका result भी तैयार नहीं किया गया है। तो CBSE द्वारा विद इन वीक, एक हफ्ते के अंदर इन सभी स्कूलों के इन सभी बच्चों का जो result डिक्लेयर कर दिया जाएगा सही आधार पर, क्योंकि अभी तक उनका रिजल्ट सही से नहीं बनाया गया था। अब बहुत से बच्चों के रिजल्ट में आर लिखा रहा नहीं रिजल्ट लेटर, तो उनका भी रिजल्ट दोस्तों डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। As stated above their result will also declared within a week as a time. तो एक हफ्ते के अंदर अंदर आपका भी रिजल्ट आ जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है किसी प्रकार की। तो दोस्तों मैं आपसे अपनी पर्सनली राय साझा करना चाहता हूँ। दोस्तों यदि आप अपने पर पूरा भरोसा करते हैं, यदि आप जिस नंबर, जो नंबर आपको CBSE द्वारा दिया गया, स्कूल द्वारा दिया गया, अगर उससे आप खुश नहीं हैं, आप उससे अच्छे नंबर प्राप्त करने में सक्षम हैं तो ज़रूर एग्ज़ाम दीजिए। बट यही सबसे बड़ा सवाल है कि इतने कम समय में कैसे एग्ज़ाम की तैयारी की जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारी घबराहट होगी। बहुत से बच्चे ये भी सोच रहे हैं कि अगर हम दोबारा एग्ज़ाम देंगे तो कहीं जो स्कूल वाले हैं वो हमारे साथ भेदभाव ना करें और उन्हें लगेगा कि ये नहीं हम पर भरोसा नहीं है, भरोसा नहीं है। तो दोस्तों ऐसे कोई बात नहीं है, आपको अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए। आप अगर चाहते हैं कि हमें एग्ज़ाम देना चाहिए तो बिल्कुल आप एग्ज़ाम दें, क्योंकि आप इस, इस नंबर से ज़्यादा और इससे अच्छा डिज़र्व करते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि इससे एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी क्वेरी होगी आपकी दोस्तों मैं उसको ज़रूर रिजोल्व ज़रूर करूँगा। कोई भी नोटिफिकेशन आएगी दोस्तों तो मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और मैं दोस्तों आज ही या कल हो सके तो दोस्तों CBSE ऑफिस ज़रूर जाऊंगा। बहुत से बच्चों को बहुत से मैटर हैं, उन मैटर को लेकर कि क्या क्या किया जा सकता है, क्या एग्ज़ाम को दोबारा से जो result है दोबारा से तैयार करवाया जा सकता है, नहीं करवाया जा सकता है, क्या प्रोसेस है, इन सभी की जानकारी दोस्तों मैं आपको दूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों जो मैं बनाऊंगा। दोस्तों हमारे वीडियो को इसी तरह प्यार देते रहिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है बहुत से बच्चे जो हैं वीडियो नहीं देखते हैं क्योंकि उन्हें लगता है भाई कम सब्सक्राइबर हैं तो ये वीडियो क्या देखें। तो दोस्तों अगर आप लोग नहीं देखोगे तो कि हमारा जो है चैनल ग्रो कैसे करेगा और जो बातें हैं वो अन्य बच्चों तक कैसे पहुंचेंगी। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, पिछली वीडियो को आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, इस वीडियो को भी इतना प्यार दीजिए। आपको हर कमेंट का दोस्तों आपका आंसर दिया जाएगा और जितने भी बच्चों ने कमेंट किया था और अमूमन हर बच्चे को मैंने कमेंट पर्सनली दिया है दोस्तों। तो बस आपका सपोर्ट दरकार, आपकी सपोर्ट की दरकार है हमारे चैनल को, आप सपोर्ट कीजिए और हम आपके साथ हमेशा सदैव खड़े रहेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।